यस तो बच्चों हम बात करेंगे फ्री रेडिकल है ना, और उसके ऊपर जो आपकी रिएक्शंस हैं कुछ बेसिक, उस पर अपन बात करने वाले हैं। तो फ्री रेडिकल का मतलब बच्चों कुछ ऐसा ही है कि कोई भी एक एटम है, उसके पास आपका एक सिंगल अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होना चाहिए, ठीक है, सिंगल अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स आपका दिखना चाहिए, है ना, तो उसको अपन बोलते हैं फ्री रेडिकल्स। देखो आज बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स आपके क्लियर होंगे यहाँ से इसमें। तो जैसे बच्चों यहाँ पे लिखा है अपन ने सी एल डॉट, तो वो डॉट का मतलब बच्चों क्या है यहाँ पे वो वन इलेक्ट्रॉन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पे लिखा है आर ओ डॉट, तो ऑक्सीजन के पास आपका सिंगल इलेक्ट्रॉन है, तो ये भी आपका रेडिकल बोला जाएगा। जो आपकी केमिस्ट्री में ऑर्गेनिक के अंदर जो रेडिकल्स आएंगे उस पर हम ध्यान ज़्यादा देंगे। नेक्स्ट वो जैसे बी आर डॉट है, I dot, O H dot, है ना, हाइड्रोजन पे आपका सिंगल इलेक्ट्रॉन्स आ चुका है, जैसे एन ओ आपका डॉट, तो ये सारे के सारे जो आपको स्पीसीज दे रखे हैं ये रेडिकल्स को ये रिप्रेजेंट करते हैं। तो the species which containing one unpaired electrons, है ना, तो उसको अपन क्या बोलेंगे, फ्री रेडिकल्स। अब बात इसको जनरेट कैसे करते हैं, तो फ्री रेडिकल को बच्चों जनरेट करने का तरीका तो मैंने आपको बताया भी था, है ना, क्लास में एक मैंने कॉन्सेप्ट आपको बताया था एच ई एल पी, है ना। तो एच का मतलब बच्चों क्या है, हीट, ठीक है। ई का मतलब आपका इलेक्ट्रिक करंट है या फिर आपकी इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, इलेक्ट्रिक स्पार्क बोल सकते हैं। एल का मतलब बच्चों सनलाइट से है, ठीक है, सनलाइट की प्रेजेंस कहीं भी दे रखी हो तो भी रेडिकल्स बनेंगे, या फिर बच्चों परऑक्साइड, ठीक है, परऑक्साइड। तो अगर ये चार कंडीशंस बच्चों अगर आपको दे रखी है क्वेश्चन में, और इन चारों में से कौन से ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आपकी तो सनलाइट और आपका परऑक्साइड। जनरली आपको यही दो रिएक्शन दी जाती हैं, ये दो आपको पॉइंट दिए जाएंगे, तो इसका मतलब वहां से क्या होगा, फ्री रेडिकल का फॉर्मेशन आपका होगा। तो पहले पहचानना सीखो, ठीक है। तो उस केस में देखो परऑक्साइड का बेसिक मतलब बच्चों क्या है कि जैसे आपका इस तरीके से आ जाए, मतलब परोक्सी लिंकेज आ जाए, माइनस वन माइनस वन ये, या बच्चों आपका एच टू ओ टू आ जाए तो हाइड्रोजन ऑक्सीजन ऑक्सीजन हाइड्रोजन, है ना, चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन की बात करेंगे, हाइड्रोजन पे प्लस वन होगा, इधर भी hydrogen plus one because it is attached with non metal, तो ऑक्सीजन पे चार्ज कितना आ जाएगा, माइनस वन, इधर भी ऑक्सीजन पे चार्ज कितना आएगा, माइनस वन। तो अपन फाइनली बोल सकते हैं कि ये भी परोक्सी लिंकेज है और यहाँ पे ये भी परोक्सी लिंकेज आपको मिल रहा है, ठीक है ना, क्लियर। तो ये चार कंडीशन होंगी, तो आप इजी ट्रिक से याद रखो, हेल्प। अच्छा, अब जनरेशन में थोड़ा सा देख लेते हैं हम लोग एक बार कैसे जनरेट कर सकते हैं। फर्स्ट पॉइंट है, it take place in the presence of heat या बच्चों सनलाइट।
ठीक है, it is favourable in the presence of gaseous phase. Reaction gaseous phase में ही होता है। क्यों? रेडिकल जो बच्चों बनते हैं, कार्बोकैटाइंस जो बनते हैं, कार्ब एनाइन बनते हैं, तो कार्बोकैटाइन, कार्ब एनाइन, जितने भी कैटाइंस, जितने भी एनाइंस या जितने बच्चों रेडिकल्स होते हैं, कार्बन नाइट्रीन, वो सारे के सारे गैसियस फेज को रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट, या बच्चों नॉन पोलर सॉल्वेंट आपका होना चाहिए। अगर पोलर सॉल्वेंट होगा तो कैटाइंस और एनाइन जनरेट करता, हमने बात करी थी। अगर बच्चों नॉन पोलर सॉल्वेंट होगा लाइक बेंजीन, ठीक है, लाइक बेंजीन, लाइक CCl4, ठीक है, नेक्स्ट आपका कार्बन डाइसल्फाइड, कुछ इस तरीके से। तो इन सब के पास डाइपोल मोमेंट क्या होता है, म्यू जो नेट निकल के आता है उसकी वैल्यू कितनी होती है आपकी जीरो, है ना। इसको अपन ने पहले भी देखा है ना। सिमेट्री का रीजन हो, बेंजीन बच्चों सिमेट्री डिफाइन होती है, प्लेनो सिमेट्री, इसकी वजह से। बाकी CCl4 में भी अपन बात कर लेते हैं तो वहां भी पीओएस अपन बोल सकते हैं, बट डाइपोल मोमेंट के बेस पे बताते हैं, कार्बन डाइसल्फाइड में भी। तो ये सब आपके क्या है, नॉन पोलर सॉल्वेंट। अगर दिए जा दिए जाएंगे एरो के ऊपर तो डेफिनेटली आपका जो गिवन रिएक्टेंट है वो रेडिकल्स को सपोर्ट करेगा। नेक्स्ट है भाई homolysis cleavage of weak bonds. Homolysis cleavage आपको बताया कि दो एटम्स जो लगे हैं उन दोनों एटम्स इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बराबर होनी चाहिए, तो भी आपका होमोलिसिस क्लीवेज होने के चांस है। जैसे आप यहाँ देखो तो जो ब्रोमीन दे रखा है इस तरीके से, ब्रोमीन सिंगल बॉन्ड ब्रोमीन, सामने बच्चों सनलाइट है, आप देखते बोलोगे यहाँ पे सर रेडिकल का फॉर्मेशन पहले होगा, तो बी आर अपने इलेक्ट्रॉन्स को ले लेगा, ये बी आर अपने इलेक्ट्रॉन्स को ले लेगा, बॉन्ड यहाँ से ब्रेक, तो एक बी आर डॉट आपको इधर से मिल जाएगा और एक बी आर डॉट आपको यहाँ से मिलेगा। तो फाइनली आपको टू बी आर डॉट आपको मिल चुके हैं। ठीक है, FREE RADICAL के बारे में एक्सप्लेन कर रहा हूँ कैसे बनते हैं। इसी तरीके से बच्चों क्लोरीन, इन दोनों इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बराबर है, तो सनलाइट दे रखी है तो हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्या मिलेगा, रेडिकल्स। या फिर आपको यहाँ पे परऑक्साइड दे रखा है, देखो तो परऑक्साइड में भी वही सीन होता है कि आर के साथ oxygen, oxygen N alkyl part, तो यहाँ पे minus one and minus one, ये आप डिफाइन कर सकते हो परऑक्सी लिंकेज को लेके। लेकिन जब आप बात करेंगे तो इन दोनों एटम की ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑब्वियसली बच्चों बराबर ही होती है। तो जब यहाँ पे सनलाइट वगैरह अगर यूज कर दी जाएगी तो उस केस में इस इलेक्ट्रॉन इधर जाएगा, इस इलेक्ट्रॉन यहाँ जाएगा, तो बीच का बॉन्ड ब्रेक, तो एक मिलेगा आर ओ डॉट इधर से और इधर से बच्चों मिलेगा आर ओ डॉट, तो जो आपके यहाँ से रेडिकल्स का फॉर्मेशन हो चुका है, है ना। इसी तरीके से देखो आप यहाँ पे पहचानना सीखो, ये भी बड़ा स्पेसिफिक टाइप का कंपाउंड है। जैसे यहाँ पे है नाइट्रोजन डबल बॉन्ड हो और यहाँ पे क्लोरीन, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी दोनों के बच्चों कैसी है, बराबर 3.0 3.0। तो जब भी यहाँ पे आपका सनलाइट वगैरह दिया जाएगा या नहीं भी दिया जाएगा तो उस केस में ये थोड़ा ध्यान रखना है कि दोनों इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बराबर है तो होमोलिसिस क्लीवेज ही होने वाला है। तो एक तो एनओ डॉट मिलेगा, एक सीएल डॉट बनेगा, तो रेडिकल आपके फॉर्मेशन हो जाएंगे। गलती से इसे कार्बोकार्बन कार्बोनाइट मत कर देना, ठीक है ना, कि सर कार्बोकेटायन बना दे को कार्बन तो गलत आंसर हो जाएगा। या फिर आप यहाँ पे देख लो, ये स्पीसीज दे रखी है, स्पीसीज इसमें भी एन डबल बॉन्ड एन दे रखा है, यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड आना चाहिए बैलेंस शीट सेटिस्फाइड कराने के लिए। मान लो इस तरीके से दे रखा है, तो आप ध्यान दो तो बच्चों नाइट्रोजन में तो क्या होगा कि बीच के जो स्पीसीज दे रखी है वो कैसे जो, कैसे आपकी ब्रेक की जाएँगी, मैं उसको एक्सप्लेन करता हूँ, है ना, साइड में आपको ध्यान देना। आप यहाँ पे बना है नाइट्रोजन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन इस तरीके से, और यहाँ पे एक एल्काइल और यहाँ भी इस तरीके से एल्काइल। अभी बात को समझना ध्यान से आप। तो नाइट्रोजन के बाद इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कैसी होती है, मैक्सिमम, इसकी बैलेंसी फाइव नहीं हुई है ना, तो वन टू थ्री, तो एक आपका लोन पेयर इधर और एक लोन पेयर यहाँ पे, अब फाइव हो जाएगा, देख लो आप। तो नाइट्रोजन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मैक्सिमम होने की वजह से नाइट्रोजन पुल द इलेक्ट्रॉन्स, तो बच्चों वो कैसे पुल करेगा, तो इस बात को समझो आप ध्यान से। नाइट्रोजन क्या करेगा, इस सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स को एक बार अपनी तरफ यहाँ से विड्रॉ करेगा और इस सिग्मा इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ पे विड्रॉ कराएगा, तो और इसका इलेक्ट्रॉन इधर चला जाएगा और ये कार्बन इलेक्ट्रॉन्स इधर चलाएगा उसके ऊपर ही। तो नाइट्रोजन की तो बैलेंस बच्चों दो डबल बॉन्ड पहले से थे, तो एक डबल बॉन्ड और बन जाएगा, दोनों साइड इलेक्ट्रॉन्स आए हैं नाइट्रोजन के ही, तो ये एन टू गैस की फेज में बन गया, बाहर निकल जाएगा। और यहाँ से बच्चों एक सेक्शन ये रेडिकल बनेगा, एक रेडिकल ये बनेगा, तो एक रेडिकल देखो इस तरीके से डॉट, और इधर से भी वही रेडिकल आपका यहाँ पे डॉट। मेरी बात समझ में आ रही है? बड़ा क्लासिकल कॉन्सेप्ट है, बच्चों को पता नहीं चलता है, वो कैटायन एनायन बना देते हैं कि सर पाई इधर जाएगा वो इधर होगा, पॉजिटिव नेगेटिव गलत आंसर वही हो जाता है पहले स्टेप पे ही। तो देखो रेडिकल कैसे बना है, वो भी टू मोल्स के साथ, और एन टू गैस यहाँ से बाहर जाएगी। सेम बच्चों प्रोसेस आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हो, किसी कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब देखो बीच में एन डबल बॉन्ड एन दे रखा है, तो बड़ा सिंपल सा है, इसका इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन का ही वो इधर शिफ्ट कर दो, इसका इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शिफ्ट कर दो, और ये इलेक्ट्रॉन्स इधर शिफ्ट कर दो और इलेक्ट्रॉन आपका यहाँ शिफ्ट कर दो, बस। तो बीच में तो एन टू गैस होके वो बाहर निकल जाएगा, एन ट्रिपल बॉन्ड एन होके, और आपके बाकी दो रेडिकल्स आपको देखने को मिलेंगे। बिल्कुल बात समझ में आ रही है? तो रेडिकल कैसे फॉर्म हो रहे हैं ये पॉइंट क्लियर सभी को होना चाहिए। नेक्स्ट देखो एक कंपाउंड और लिया हमने यहाँ पे, आपको जब तक समझ में आएगा मैं एक्सप्लेन करूँगा, है ना, कंप्लीट। अब यहाँ पे देखो आप, ये बच्चों है डाई बेंजोइल पेरोक्साइड, है ना, डाई बेंजोइल, तो एक दो को ये फिनाइल है तो इस पूरे सेक्शन को बोलते हैं benzoyl, this is also called benzoyl. तो डाई बेंजोइल बीच में आपको ऑक्सीजन ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड है, दिस इज कॉल्ड पेरोक्साइड, तो इसको बोलते हैं डाई बेंजोइल पेरोक्साइड। तो देखो कैसे ब्रेकिंग होगी, तो देखो ऑक्सीजन तो बच्चों जो बीच में दिख रहा है ना ये वाला सेक्शन जो ऑक्सीजन ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन एक अपने इलेक्ट्रॉन्स को इधर शिफ्ट करेगा और एक ऑक्सीजन जो होगा वो अपने इलेक्ट्रॉन्स को इस तरफ शिफ्ट करेगा, अपने ही इलेक्ट्रॉन्स को। तो यहाँ से देखो ये सेक्शन मिल जाएगा, तो यहाँ से मिल गया आपको फिनाइल और C double bond O then O dot, एक स्पीसीज और इधर से बनेगी वो फिनाइल, यहाँ से double bond O then O dot. अब क्या होगा, अब कुछ ये सीन होगा कि बेटा यहाँ से ध्यान रखना, कभी भी ऐसी सिचुएशन आ जाए बस यू टू गैस बाहर निकलती है, कैसे, ये कार्बन अपने इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ लेके आएगा, ये रेडिकल्स को यहाँ लेके जाएगा।
अब ये जो आपको दिख रहा है कार्बन, अब ये कार्बन भी वही सीन करने वाला है यहाँ पे जो कार्बन था कि बच्चों ये क्या करेगा, ये अपने इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ एक्सेप्ट करेगा और इसके साथ बॉन्डिंग बनाएगा, तो ये पूरा सेक्शन CO2 बनेगा, ये पूरा सेक्शन CO2 बनेगा, मतलब ये ऐसा बनेगा सी डबल बॉन्ड ओ, इधर भी डबल बॉन्ड ओ। तो CO2 gas बच्चों आपको पता है एंट्रोपी वैल्यू ज्यादा होती है, बहुत ही तेजी से रिलीज हो जाएगी, और यहाँ पे पीएच के पास बचेगा सिर्फ डॉट, तो पीएच डॉट आपको देखने को मिलेगा 2 मोल्स के साथ, और CO2 gas आपकी रिलीज होगी वो भी 2 मोल्स के साथ। समझ में आ गया कैसे अपन ने बनाई? कभी क्वेश्चन आएगा आप कर सकते हो आप रेडिकल कैसे बनेंगे। नेक्स्ट, अब देखो any group which is electron withdrawing और डोनर will stabilise FREE RADICALS, ठीक है। तो फ्री रेडिकल बच्चों अपन ने पढ़ा है जीओसी 1 के अंदर, तो जीओसी 1 में मैंने बताया था फ्री रेडिकल्स के पास बच्चों कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इस तरीके से अपन डिस्कस किया था। टोटल इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे कितने हैं, 7 इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो ऑक्टेट इनकम्प्लीट है, तो वर्क एज इलेक्ट्रोफाइल है, न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल डेफिशिएंट है, तो इसको स्टेबल करने के लिए बच्चों कैसे ग्रुप चाहिए, प्लस आई वाले, प्लस एम वाले, प्लस एच वाले, बात समझ में आ रही है, इलेक्ट्रॉन दे सकें वो उसको स्टेबलाइज करते हैं, है ना। इस लाइन का बेसिक मतलब ये था। तो यहाँ पे आप देख लो एक दो एग्जांपल क्लियर होगा आपको। जैसे देखो यहाँ पे दे रखा है बच्चों, अब यहाँ पे सिंगल इलेक्ट्रॉन्स है और यहाँ भी रेडिकल्स ऑलरेडी बन चुके हैं, ठीक है। अभी देखो स्टेबलाइज कैसे होंगे, तो यहाँ जो बच्चों कार्बन होता है ना, उस कार्बन के पास कार्बोनाइल ग्रुप का कार्बन ऐसा होगा, सी डबल बॉन्ड हो, यहाँ पे रेडिकल आ जाए इस तरीके से। तो इसमें जो कार्बोनाइल ग्रुप का कार्बन होता है उसके पास बच्चों क्या प्रेजेंट होता है, देखो पाई तो ऊपर चला जाएगा, ठीक है, ये माइनस होगा ये प्लस होगा, ये सभी को समझ में आ रहा है। बट इस रेडिकल को स्टेबल कैसे किया जाए, तो इस रेडिकल को स्टेबल करने के लिए बेटा interaction between pi star radicals, मतलब क्या है कि जो पाई बॉन्ड है ना वो इंटरेक्शन करेगा, कैसे करेगा भाई, पाई ऊपर चला गया प्लस आ गया तो अनस्टेबल होगा। ये प्रोसेस ऐसे ना हो गया, प्रोसेस इस तरीके से होता है कि यहाँ से आपका एक सिंगल इलेक्ट्रॉन्स क्या होगा, पाई का वो इधर शिफ्ट होगा, ये रेडिकल था वो यहाँ से यहाँ शिफ्ट होगा, और यही बच्चों एक ऊपर शिफ्ट हो जाएगा। तो देखना क्या बनेगा आपका प्रोडक्ट यहाँ से, ये हो जाएगा आपका यहाँ से कार्बन, और यहाँ पे डबल बॉन्ड जनरेट हो जाएगा, रेडिकल खत्म हो जाएगा और ऑक्सीजन के पास पहुँच जाएगा रेडिकल। ये इस तरीके से आपको स्पीसीज देखने को मिलेगी। बात समझ में आ रही है? अच्छा, तो यहाँ पे बच्चों कौन सा रेडिकल होगा, तो यहाँ भी आपका तो लोन पेयर और रेडिकल, तो लोन पेयर बच्चों को लोन पेयर का 1 इलेक्ट्रॉन जाएगा और रेडिकल इधर से आएगा तो डबल बॉन्ड बन जाएगा, ऑक्सीजन पे प्लस चार्ज आ जाएगा, यूसी वन हमने पढ़ी थी। तो इस तरीके से रेडिकल भी आपके स्टेबल होते हैं इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप के थ्रू। यहाँ तो रेजोनेंस हो रहा है सिंपल सा। अब यहाँ देखो, यहाँ सिंपल हीट की गई है, ये बड़ा सिंपल सा कंपाउंड है। क्या होगा, ऑक्सीजन और ब्रोमीन दोनों इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की बात जो बात करें तो ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी लिटिल बिट आपकी ज्यादा होती है एज कंपेयर टू ब्रोमीन।
बट इतना भी बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं होता है कि यहाँ पे पोलरिटी डेवलप हो जाए। तो उस केस में क्या होता है, आपको पता है कि जो बॉन्ड बीच का होगा ना, ऑक्सीजन और ब्रोमीन का जो बॉन्ड होगा, ये एक्चुअली कोवेलेंट बॉन्ड को होल्ड करेगा। हमने आपको पढ़ाया एक दिन केमिकल बॉन्डिंग के कॉन्सेप्ट में, बॉन्ड के बारे में। तो आपको ये क्या होगा, ये कोवेलेंट बॉन्ड को रिप्रेजेंट, बिकॉज दोनों कैसे नॉन मेटल हैं, नॉन मेटल है तो आप ये कोवेलेंट बॉन्ड को रिप्रेजेंट करेंगे। जब इसको हीट कर दिया गया है तो इस ब्रोमीन का इलेक्ट्रॉन ब्रोमीन की तरफ आएगा, ऑक्सीजन का ऑक्सीजन की तरफ चला जाएगा। तो देखो ये बन गए यहाँ से एक स्पीसीज ये। अब क्या होगा, अब यहाँ से आपको मैंने अभी बताया था कि आर के साथ देखो C double bond O then O dot आ गया, रेडिकल बन रहा है, तो क्या होगा बताओ, CO2 गैस बाहर जाने वाली है, ये इलेक्ट्रॉन इधर से लेगा, ये इधर से शिफ्ट करेगा, तो ये CO2 गैस बन जाएगी और आर के पास पहुंचेगा सिर्फ डॉट, तो R dot B R dot और CO2 गैस आपकी रिलीज हो गई। मतलब ये गिवन स्पीसीज है, देखो रिएक्टेंट गिवन ऐसा होगा और रेडिकल देखो हमें कैसे बनाने, उसके बाद प्रोसेस कैसे होगा वो बाद में डिस्कस किया जाएगा। पहले ये समझो एक स्टेप को। देखो ये NOBr दे रखा है, तो NOBr में पता है कि एन के साथ यहाँ पे ऑक्सीजन होगा, देन आपका यहाँ से ब्रोमीन होगा। तो भाई ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ब्रोमीन काफी क्लोज है, तो बस हीट दे रखा है साथ में, तो रेडिकल ही जनरेट होगा, एक बी आर डॉट एक आपका एनओ डॉट। ये वो कंपाउंड बता रहा हूँ जो बच्चों एग्जाम में आते हैं डायरेक्टली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ पे देखो हीट किया, यहाँ पे कार्बन, यहाँ पे आयोडीन, दोनों कहाँ से बिलोंग कर रहे हैं, पी ब्लॉक से। इसका मतलब आपका यहाँ पे कोवेलेंट बॉन्ड होगा, तो हीट किया गया है तो बच्चों रेडिकल, तो इस इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट कर दो, इसका यहाँ पे, तो एक तो आपका रेडिकल ये बन जाएगा, प्लस आपका I डॉट भी देखने को मिलेगा। तो रेडिकल कैसे बन रहे हैं, बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है। ओके, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट देखते हैं रेडिकल के ऊपर ही। Yes, in presence of radicals तो new radicals can be generated. It can be due to hydrogen abstraction और एडिशन ऑफ पाई बॉन्ड। मतलब मैं क्या बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनना कि जब भी बच्चों हम कोई भी फ्री रेडिकल के सामने हम लेके आते हैं बच्चों न्यूट्रल स्पीसीज या न्यूट्रल कंपाउंड जिसके पास कोई भी चार्ज नहीं है, तो फ्री रेडिकल क्या करेगा, उस न्यूट्रल स्पीसीज को कन्वर्ट कर देगा फ्री रेडिकल के अंदर, और फ्री रेडिकल बच्चों कन्वर्ट क्या हो जाएगा आपके न्यूट्रल स्पीसीज के अंदर। मतलब बेसिक सी बात है, फ्री रेडिकल के सामने न्यूट्रल स्पीसीज होगी तो फ्री रेडिकल बच्चों कन्वर्ट किसमें हो जाएगा, ऑटोमेटिक न्यूट्रल स्पीसीज के अंदर, और न्यूट्रल कन्वर्ट किसमें हो जाएगा, फ्री रेडिकल्स के अंदर। तो इस कॉन्सेप्ट को आपको हमेशा ध्यान रखना है, ये बहुत जगह काम करेगा। ठीक है, अब कैसे होता है वो आपको मैं बताता हूँ। जैसे मान लो यहाँ पे रेडिकल आया बच्चों आर ओ डॉट, रेडिकल आपको दिख रहा है, यहाँ बच्चों क्या दिख रहा है, एच बी आर। अब जो एच बी आर दिख रहा है तो आर ओ डॉट क्या करेगा, एब्स्ट्रैक्शन ऑफ हाइड्रोजन।
ठीक है। या फिर बच्चों और addition of, of pi bond, वो भी मैं बताऊंगा। तो जो हाइड्रोजन दिख रहा है उसको एब्स्ट्रैक्ट कर लेगा, बड़ी आसानी से बाहर निकाल देगा। तो ये भी रेडिकल में कन्वर्ट, मतलब ये दे रखा था आपका आर ओ डॉट, इसके सामने था आपका एच बी आर, तो एच अपनी तरफ शिफ्ट कर देगा इलेक्ट्रॉन, बी आर अपनी तरफ शिफ्ट कर लेगा इलेक्ट्रॉन्स। तो यहाँ से आपको मिलेगा एच डॉट और इधर से मिल जाएगा आपको बी आर डॉट। तो एच डॉट का एब्स्ट्रैक्शन बड़ी आसानी से हो जाएगा। तो यहाँ से आपको मिलेगा सिर्फ आर ओ एच और एक मिल जाएगा आपको बी आर डॉट। तो ये आपका रेडिकल हो गया, ये अल्कोहल हो गया। अब देखो समझ में आ रहा है, पहले स्टेप में हमने क्या किया, रेडिकल को तोड़ना सीखा, रेडिकल बनता कैसे है, रेडिकल बनने के बाद अटैक करना अपन अभी सीख रहे हैं। पूरी बात समझ में आ रही है। अटैक करने पर देखो क्या हो रहा है, आर ओ एच बन गया है, तो जो रेडिकल था आर ओ डॉट वो न्यूट्रल बन चुका है, एच बी आर न्यूट्रल था, अब वो आपका रेडिकल बन चुका है। बात क्लियर हो गई। नेक्स्ट देखो, यहाँ से सी एल डॉट रेडिकल है और ये स्पीसीज दे रखा है, तो यहाँ से आपको पता हाइड्रोजन को ही एब्स्ट्रैक्ट करना है बड़ी आसानी से, बिकॉज उसकी माइग्रेशन पावर काफी ठीक है। तो यहाँ से एच डॉट आपका बाहर निकलेगा, वो बच्चों एच सी एल से मिक्स करेगा सी एल डॉट, तो एच सी एल बन जाएगा, बाकी ये रेडिकल बन जाएगा। बी आर डॉट आया, अब सुनना ध्यान से। अब बहुत से बच्चे सोचेंगे sir B R dot attack कहाँ करे, ये जो बेंजीन वाला सेक्शन दे रखा है। तो बच्चों आप एस पी थ्री कार्बन को चूज करो। अब बच्चे ये भी बात, बात करेंगे तो उसको भी मैं बताता हूँ। देखो ये बी आर डॉट आ गया, यहाँ से आपका ये बेंजीन आ गया मान लो, और इसके ऊपर कुछ ऐसा है। आपको सर इसमें दो कार्बन एस पी थ्री है, एक तो ये कार्बन एस पी थ्री होगा, एक ये कार्बन एस पी थ्री होगा। तो रेडिकल हमेशा एस पी थ्री कार्बन से ही बनते हैं, ये बात समझ में आ रही है। और दोनों के पास बच्चों हाइड्रोजन भी है, इसके पास दो हाइड्रोजन है, इसके पास तीन हाइड्रोजन है, ये भी आपको बिल्कुल समझ में आ रहा है। अब आप मुझे बताओ दोनों में से कहाँ से रेडिकल बनना चाहिए? रेडिकल वहां से बनना चाहिए, उस कार्बन से बनना चाहिए जहां पे स्टेबिलिटी अधिक हो जाए। अब मान लो बच्चों मैंने इस कार्बन से रेडिकल बनाया, तो इस एच को इधर शिफ्ट किया, इस इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ शिफ्ट किया, तो यहाँ से रेडिकल बनेगा कुछ ऐसा कि आपका बेंजीन हो गया और ऊपर कुछ ऐसा डॉट, और एक रेडिकल ऐसा बन सकता है कि यहाँ से हाइड्रोजन बच्चों बाहर जाए, एच डॉट की फेज में इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे शिफ्ट हो जाए, तो एक रेडिकल आपका ऐसा बनेगा। आप डिसाइड करो दोनों में से स्टेबल कौन सा होगा, बोलो। अरे ये स्टेबल कम होगा ना, यहाँ पे रेजोनेंस ही नहीं होगा, सिर्फ हाइपर कंजुगेशन एंड इंडक्टिव मिल सकता है इसके साथ। लेकिन ये जो डॉट दिख रहा है यहाँ पाई बॉन्ड होगा, आपको मैंने रेजोनेंस बताया था ना कैसे करेगा, तो ये पाई इधर जाएगा, इसके बाद ये पाई इधर आए, तो यहाँ पे रेजोनेंस हो रहा है और यहाँ पे रेजोनेंस नहीं हो रहा है। तो आपको समझ में आया मोर स्टेबल कौन सा होगा, ये वाला लेस स्टेबल हो जाएगा और ये आपका मोर स्टेबल हो जाएगा। तो this is the more stable, तो आपका यही रेडिकल बनेगा। पूरी बात समझ को समझ में आ रही है कि सिर्फ यही क्यों बना? ओके नेक्स्ट अपन देखो, अब बच्चों देखो पाई बॉन्ड वाला केस आता है तो क्या किया जाएगा, तो भी बड़ा आसान सा है, आपको मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ, कुछ नहीं होगा इसमें। बस जहाँ पाई बॉन्ड दिख रहा है ना, जैसे आपका यहाँ से बी आर डॉट आ गया था, प्लस यहाँ से आपका ये कुछ इस तरीके से पाई बॉन्ड है, तो कुछ नहीं करना आपको, यहाँ पे लिखा है देखो एडिशन करना है पाई बॉन्ड्स के साथ रेडिकल को, जोड़ देना रेडिकल को जाके। कैसे, ध्यान दो, इस पाई को मैंने यहाँ शिफ्ट किया, इस पाई को मैंने यहाँ शिफ्ट किया, तो ये कैसा बना होगा, डॉट इधर इधर डॉट।
अब बताओ आप ये कहाँ पे जोड़ना पसंद करेगा, बताओ जल्दी बताओ कहाँ पे जोड़ना पसंद करेगा। भाई ये जो आपका सेकंड डिग्री होगा ना, ये वन डिग्री होगा। मोर स्टेबल कौन सा है, ये वाला। तो ये बी आर जो डॉट होगा ना वो यहाँ पे जाके बॉन्डिंग बनाएगा। जब बॉन्डिंग बनाएगा तो ये स्पीसीज ऐसी हो जाएगी और यहाँ पे आपका रेडिकल। प्लीज बच्चों समझने की कोशिश करो कि ये रेडिकल के मैकेनिज्म होते कैसे हैं। पहले मैं रेडिकल का फॉर्मेशन बताया, अब मैं बता दूं रेडिकल किस तरीके से अटैक करते हैं और किस तरीके से स्पीसीज का फॉर्मेशन करते हैं। ये बातें आपको जाननी बहुत जरूरी है। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट बात करता हूँ, जैसे यहाँ बी आर डॉट आ गया, अब आप, अब आप कर सकते हो बड़ी आसानी से, कुछ नहीं करना। यहाँ से पाई दिख रहा है तो इस पाई के इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट कर दो, इस तरीके से आप कर लो यहाँ पे कि ये बी आर डॉट दिया है और ये स्पीसीज इस तरीके से है ना, तो इसमें उस पाई का मूवमेंट है, इस पाई को यहाँ शिफ्ट कर दो, इस पाई को इधर शिफ्ट कर दो, तो यहाँ से क्या बनेगा बच्चों, इस तरीके से एक डॉट इधर, एक डॉट इधर। अब देख लो मोर स्टेबल कौन सा है, वहां पे जाके इसका अटैक कर सकते हो, कर सकते हो ना, तो आपको बच्चों ये ज्यादा स्टेबल मिलेगा। बट बच्चों यहाँ पे बल्कीनेस का भी चक्कर आ रहा है कि बी आर डॉट जो है ना वो बिगर साइज का होता है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, और यहाँ पे ऑलरेडी दो मिथाइल लगे हैं, तो ये बी आर डॉट कभी इसके साथ अटैक नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बल्कीनेस ज्यादा है, तो ये रेट काफी स्लो होगा अटैकिंग रेट, और ये रेट काफी फास्ट होगा। तो दैट्स वाई ये ब्रोमीन कहाँ अटैक करेगा बच्चों, टर्मिनल के साथ। तो ये भी प्लीज आपको ध्यान रखना, अगर बल्कीनेस आएगी तो उस केस में अगर आपका बड़ा रेडिकल है तो बच्चों वो आपका वन डिग्री पे भी अटैक कर सकता है, मेजर प्रोडक्ट यही बनेगा। नेक्स्ट बात करते हैं from metal. It can be take place in the presence of metal, redox reaction take place. ये बच्चों बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट है, एम्स वगैरह के एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चंस आते थे, है ना। आपको देखो मैं और एडवांस के अंदर भी क्वेश्चंस यहाँ से आते हैं, ये एडवांस के अंदर, बस आप बात को समझना है। तो बच्चों मेटल का अगर यूज करते हैं तो रेडिकल कैसे बनते हैं, मैं समझाता हूं आपको। तो ये जो बच्चों मेटल होने चाहिए वो मेटल कैसे होने चाहिए, जिनकी आयोनाइजेशन इंथैल्पी की वैल्यू कम हो, मतलब इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी, इलेक्ट्रॉन रिलीज करने की, डोनेट करने की टेंडेंसी, ठीक है, यस, इलेक्ट्रॉन डोनेट करने की जो बच्चों टेंडेंसी है वो अधिक से अधिक होनी चाहिए। तो ऐसे मेटल को अगर आप यूज करते हो तो वहां भी आपकी फ्री रेडिकल का फॉर्मेशन हो जाता है। कैसे? यहाँ बच्चों मैंने मेटल लिया सपोज अल्कली मेटल का, तो इसने इलेक्ट्रॉन्स को निकाला, वो एम प्लस में चला गया, इलेक्ट्रॉन्स में छोड़ दिया। इलेक्ट्रॉन बच्चों कहाँ जाएगा? इलेक्ट्रॉन जाके यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा। शिफ्ट हो गया तो देखो वही डॉट का फॉर्मेशन कर दिया इसने। यहाँ एक मेटल आ गया, तो कैटाइन से भी बनता है रेडिकल, जब मेटल इलेक्ट्रॉन छोड़ेगा तो यहाँ से भी मेटल आपका एम प्लस वन में चला जाएगा, बट अपने इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ छोड़ेगा तो यहाँ से भी रेडिकल का फॉर्मेशन करेगा।
यहाँ भी बच्चों मेटल आ गया तो वो मेटल फिर से कन्वर्ट होगा एम प्लस वन के अंदर, बस आयनाइजेशन एनर्जी कम होनी चाहिए, ये बात ध्यान देने की जरूरत है। तो उस केस में देखो ये आप तो चाहे आपके एनायन हो, चाहे आपके कैटाइन, चाहे आपके एनायन हो, नेगेटिव चार्ज स्पीसीज या पॉजिटिव चार्ज स्पीसीज, अगर उसके सामने मेटल आ गया है तो मेटल हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज करेगा और वो इलेक्ट्रॉन जाके यहाँ पे ऑक्सीजन पे या कार्बन पे जाके शिफ्ट होगा, तो कैटायन को भी रेडिकल में बदलेगा और एनायन को भी रेडिकल में ही चेंज कर देगा। ये बात समझ में आई सभी को? यस। अब देखो आपको और चीजें क्लियर हो जाएंगी यहाँ पे, अब ध्यान से देखना। जैसे देखो आपको सामने एक स्पीसीज दे रखी है बच्चों, है ना, सी यू डॉट। अब आपको ये बात समझ में आनी चाहिए कि सर सी यू डॉट ये इलेक्ट्रॉन्स रिलीज करेगा तभी ये पॉजिटिव चार्ज रेडिकल में चेंज होगा। तो सी you plus convert हुआ है सी यू प्लस टू के अंदर, मतलब क्यूप्रस कन्वर्ट हुआ है क्यूप्रिक के अंदर, C U plus one cuprous होता है, C U plus two cupric होता है। तो ये जब ये सी यू प्लस वन से प्लस टू में गया होगा, तो जब ऑक्सीडेशन नंबर बच्चों प्लस वन से प्लस टू में गई है, पॉजिटिव चार्ज बढ़ा है, तो इसका मतलब यहाँ पे इसने वन इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज किया होगा। बात समझ में आ गई? और वही इलेक्ट्रॉन बच्चों जाके यहाँ पे ऐड हुआ होगा तो रेडिकल का फॉर्मेशन हुआ है। जैसे कभी एफ ई प्लस थ्री आपको दिया जाए तो एफ ई प्लस थ्री, तो अगर अब दो बातें देखो समझना बिल्कुल ध्यान से। अगर बच्चों आपको कैटायन दे रखा हो, देखो यहाँ पे कैटायन है, तो जो मेटल होते हैं इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज करेंगे, वो इलेक्ट्रॉन जाके यहाँ पे स्टिक होगा। दूसरी चीज, अगर यहाँ पे एनाइन दे रखा है तो वो एनाइन यहाँ पे इस मेटल को इलेक्ट्रॉन जो मेटल है ना F E plus three plus two में चेंज हुआ है, मतलब अगर प्लस थ्री प्लस टू में चेंज हुआ है तो इसका मतलब इसने इलेक्ट्रॉन कहीं ना कहीं प्लस थ्री बाने ने वन इलेक्ट्रॉन्स का एडिशन किया होगा। इसका मतलब ये समझ में आया कि अगर आपको कैटाइन दे रखा है तो मेटल इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज करेगा, अगर एनाइन दे रखा है तो एनाइन के उस नेगेटिव को ये क्या करेगा, विड्रॉ कर लेगा, तो वो एफ ई प्लस टू में चला गया और रेडिकल का फॉर्मेशन हो गया। समझ में आ रहा है कैसे करना है? नेक्स्ट बच्चों देखो सोडियम का कॉन्सेप्ट यहाँ देख लो, तो कैसा होगा, ये पाई ऊपर जाएगा, यहाँ से माइनस यहाँ से प्लस। अब सोडियम अगर कन्वर्ट होगा सोडियम प्लस के अंदर, आपको पता है सोडियम हमेशा सोडियम प्लस वन में ही जाना पसंद करता है, क्यों? उसका ऑक्सीडेशन में प्लस वन होता है, सोडियम इलेक्ट्रॉन ले तो सकता नहीं है, दे ही सकता है। अब देगा तो मुझे तो रेडिकल कहाँ से बनेगा, क्या ऑक्सीजन से रेडिकल बनेगा कि नीचे कार्बन के प्लस से रेडिकल बनेगा? तो जब कोई मेटल इलेक्ट्रॉन्स को देता है तो जो पॉजिटिव चार्ज वाला है वो रेडिकल बन जाता है, तो यहाँ पॉजिटिव कार्बन के ऊपर दिख रहा है तो वो रेडिकल बनेगा। बच्चे कभी ऐसा गलती मत कर देना आप कि सर ऊपर रेडिकल बन गया नीचे पॉजिटिव अभी भी रहा, तो ये गलत आंसर हो जाएगा, ये गलत आंसर होगा। सही आंसर क्या होगा, अगर इलेक्ट्रॉन्स दिया जा रहा है, इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, रिलीज कर रहा है, तो हमेशा कैटाइन आपका रेडिकल में चेंज होगा, और कोई एनाइन दे रखा है तो इलेक्ट्रॉन्स वहां मेटल इलेक्ट्रॉन्स खींचेगा तो वो आपका रेडिकल में कन्वर्ट होगा। ये दोनों बातें जरूरी है, आप यहाँ समझ लो। जैसे बच्चों दे रखा है K three F E C N six, अब एफ ई जो यहाँ पे है उसका ऑक्सीडेशन नंबर निकालो जल्दी से, तो ये हो जाएगा F E C N six whole charges minus three हो जाएगा। पोटेशियम को जब थ्री पोटेशियम बाहर जाएँगे थ्री के प्लस, है ना, इसका ऑक्सीडेशन नंबर निकालो आयरन का, X plus six into cyanide का माइनस वन होता है इक्वल टू माइनस थ्री, तो ये आपका माइनस सिक्स हो जाएगा, उधर प्लस सिक्स हो जाएगा, तो एक्स की वैल्यू कितनी आई आपकी प्लस थ्री। इसका मतलब यहाँ पे जो आयरन है वो प्लस थ्री की स्टेट में है, फेरिक में है, और ये बच्चों फेरस में है प्लस टू से, तो प्लस थ्री से प्लस टू में हुआ है, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट किया है, तभी तो आपका ये एनायन हुआ है बेटा रेडिकल में चेंज। बताओ ये बात समझ में आ रही है बिल्कुल क्लियर। और ये बच्चों जो कंपाउंड है ना वो डार्क ब्लू कलर का होता है, इसका स्पेसिफिकेशन अगर आपको याद नहीं रहता तो कोई बात नहीं, लेकिन आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है रेडिकल कैसे बन रहे हैं। अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे इसका रिएक्शन। तो जनरल रिएक्शंस बच्चों रेडिकल्स की क्या है, अब देखो आपको समझ में आएगा बड़ा आसानी से। आपने रेडिकल बनाने सीख लिए, रेडिकल का आपने अटैक करना सीख लिया, जो पॉसिबिलिटी थी। अब देखो प्रोसेस हो जाएँगे आपके। तो देखो सबसे पहले बच्चों रिएक्शन आते हैं कॉम्बिनेशन रिएक्शन। तो कॉम्बिनेशन रिएक्शन में कुछ भी नहीं है, दो रेडिकल को मिला दो आपस में, इलेक्ट्रॉन इसके साथ मिक्स हो जाएगा, तो बन गया C L two gas. R dot R dot मिला मिक्स, तो यहाँ से एल्केन बन जाएगा। आर डॉट आई डॉट सब पॉसिबिलिटीज हैं, तो आपका देखो आर आई बन गया, है ना। तो इसमें पॉसिबिलिटीज अगर बात करी जाए तो आर डॉट के साथ जब आर डॉट मिला होगा तो उसने आर बनाया, है ना। फिर I dot के साथ I dot बच्चों मिक्स हुआ होगा, तो यहाँ से आपकी आई टू का फॉर्मेशन हुआ, वो ये रहा। सब पॉसिबिलिटीज हैं। फिर आर डॉट के साथ I dot आ गया होगा तो भी बच्चों आर आई का फॉर्मेशन हुआ होगा। तो टोटल आपके तीन प्रोडक्ट आपको देखने को मिलेंगे यहाँ से। ये पूरी बात समझ में आ गई। अगर आपको क्वेश्चन में कभी भी आर डॉट और I dot दिया जाए तो आप तीन प्रोडक्ट को टिक करके आना कि सर आर के डॉट से आर डॉट मिलेगा तो एक पॉसिबिलिटी में एल्केन बन गया, I dot के I dot बनेगा तो आपका आई टू बन जाएगा, आर का आई बनेगा तो एल्काइल हैलाइड बन जाएगा। तो तीन केस की पॉसिबिलिटी, जैसे नीचे देखो यहाँ पे आप बताओ ध्यान से, यहाँ पे उसने मिथाइल डॉट दिया है, इथाइल डॉट दिया है, प्रोपाइल डॉट दिया है। अब मिक्स करो तो कितने बनेंगे बताओ, कितने कंपाउंड बनेंगे। मिथाइल का मिथाइल के साथ करो तो एक दो को ये बन गया, इथाइल का इथाइल के साथ करो तो फिर एक ये बन गया दो, प्रोपाइल का प्रोपाइल के साथ करो तीसरा ये बन गया, मिथाइल का इथाइल के साथ करो तो फिर ये बनेगा, इथाइल का प्रोपाइल के साथ करो तो फिर ये बनेगा, फिर मिथाइल का प्रोपाइल के साथ करो तो ये बनेगा। तो कितने बने प्रोडक्ट, एक दो तीन चार पांच छह, सिक्स पॉसिबल प्रोडक्ट आपको देखने को मिलेंगे इस तरीके से। नेक्स्ट देखो मैं और आपको स्पेसिफिकेशन देता हूं। अब देखो बच्चों कभी इस तरीके से आ जाए कि एडजेसेंट है ना, अगल बगल, एडजेसेंट कार्बन एटम के ऊपर अगर बच्चों मिल जाते हैं दो इलेक्ट्रॉन्स इस तरीके से अनपेयर्ड, एक कार्बन एटम, एक कार्बन एटम, ये, ये सिंगल बॉन्ड से जुड़ा हुआ है, तो उस केस में इलेक्ट्रॉन्स आपस में बच्चों मिक्स हो जाएँगे, तो इसे कन्वर्ट किसमें कर देंगे, एल्कीन के अंदर, मतलब डबल बॉन्ड का जनरेशन कर देते हैं, पाई बॉन्ड का, ठीक है ना, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। जैसे आप ध्यान दो, देखो इस रिंग के ऊपर एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे फ्री है, एक यहाँ पे है, आपस में मिक्स हो जाएँगे तो बच्चों यहाँ पे डबल बॉन्ड पाई बॉन्ड का फॉर्मेशन कर दिया, एल्कीन बना देगा। अब यहाँ पे देख लो, ये देखो आपको यहाँ पे दे रखा है इस तरीके से, तो आपको ध्यान देना है कि ये इलेक्ट्रॉन्स इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड है, एक ही के साथ है, तो ये इससे कनेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ से देखो साइक्लोप्रोपेन बना लेगा ये। इस तरीके से मान लो एक स्पीसीज बच्चों और आ गई, जैसे देखो ये दे रखा है, ऐसा करके दे रखा है, इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड यहाँ पे है और एक दो अनपेयर्ड यहाँ पे है, तो कुछ भी नहीं करना है, इसको इससे मिला दो, इसको इससे मिला दो, तो पता ये क्या बन गया, स्पायरो कंपाउंड बन गया। अरे याद है ना डब्रू, स्पायरो कंपाउंड, इस तरीके स्पायरो कंपाउंड देखने को मिलेगा। या फिर आप मान लो ऐसा स्पीसीज बच्चों जो नीचे दे रखा है, डबल बॉन्ड यहाँ पे, रेडिकल यहाँ पे है, तो ऐसा मत करना है, इसको उसको जोड़ देंगे, और इसको जोड़ दिया तो बच्चों ये क्या हो जाएगा, फोर पाई इलेक्ट्रॉन्स, मतलब एंटी एरोमेटिक, हमने तो अनस्टेबिलिटी कर दी तो हमारा आंसर गलत हो जाएगा, ठीक है ना। तो एंटी एरोमेटिक नहीं बनाना है इसको, ये बात ध्यान रखना है आपको। इंट्रामोलिकुलर होगा बेटा यहाँ से, है ना, इंट्रामोलिकुलर मतलब डिफरेंट कंपाउंड आएगा इसकी तरह ही, तो उसके पास भी देखो यहाँ पे रेडिकल्स हैं, इधर सामने से भी वही सीन जनरेट होगा इस तरीके से। अब ये आपस में कनेक्ट हो जाएँगे इसके साथ, तो रिंग बच्चों कुछ इस तरीके से बनेगी जहाँ पे दोनों इलेक्ट्रॉन्स आपस में कनेक्टेड हो जाएँगे। तो ये बड़ा स्पेशल टाइप का एग्जांपल है। नेक्स्ट देखो नीचे, ये भी समझ में आएगा, ये दोनों आपस में कनेक्ट होकर एक रिंग इस तरीके से बनाएँगे, सिक्स सेटअप की रिंग हमेशा स्टेबल होती है। अब मान लो ऐसा सीन बच्चों आ जाए कि जैसे यहाँ पे देखो दे रखा है कि देखो ऊपर आपका ये डॉट और एक यहाँ पे डॉट, तो क्या होगा, मतलब एक ही मॉलिक्यूल्स में दो डॉट आ जाए तो क्या करना है, बड़ा सिंपल सा है, इस डॉट को इस डॉट से मिला देना है। तो इसको नीचे लेके आ जाओ और इसके साथ जोड़ दो इसको, बस वही इसने किया है। देखो ऊपर से लाया कार्बन और उसके से जोड़ दिया, बस हो गया। तो देखो ये स्पीसीज आपकी फॉर्म हो गई, है ना। तो ये भी आपको क्लियर हो गया। नेक्स्ट देखो और समझो आप थोड़ा सा और क्लियर होगा, और कॉन्सेप्ट देखते हैं। तो फिर से बच्चों देखो ऐसा आ गया कि एक रेडिकल यहाँ पे था, एक रेडिकल इधर है, तो ये भी आपस में कनेक्ट होके देखो यहाँ पे सिंगल बॉन्ड बना लेगा वो। ये रेडिकल देखो दो दिख रहे हैं आपस में, ये भी कनेक्ट होगा ट्रिपल बॉन्ड बन जाएगा यहाँ से। ये रेडिकल आपस में कनेक्ट होंगे तो देखो ये बड़ा स्पेशल टाइप का है, तो कैसे बनेगा इसमें यहाँ से अगर आप समझोगे तो बच्चों के एटम कितने हैं, one two three four five, five है ना। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा आपका यहाँ पे क्या दे रखा है, स्पीसीज क्लियर नहीं है। यहाँ से ट्राइमराइजेशन होता है बट आपका बेंजीन साथ में दिया जाएगा, एक बेंजीन होगी साथ में, उसके साथ आपका ये पाँच एटम का रिंग लगा होगा इस तरीके से कि आपका यहाँ पे ये बेंजीन लगा दिया उसने इस तरीके से, और इसी से बच्चों कनेक्ट किया उसने फाइव एटम का रिंग भी ना, कुछ इस तरीके से ऐसा।
और डबल बॉन्ड वो यहाँ लगा देगा, इलेक्ट्रॉन ये और एक अनपेयर्ड कर देगा। अब आपको देखना होता है तो फिर बेंजीन के आसपास क्या होगा कि ये तीन बच्चों पाई बॉन्ड है ना, पाई बॉन्ड का कुछ ऐसे प्रेजेंस होगी, वन सेकेंड इस तरीके से आएगा, पाई पाई एंड पाई, है ना। तो एक पाई के साथ देखो ये कनेक्शन करेगा तो ट्रिपल बॉन्ड बन गया, समझ में आ रहा है। अभी ट्रिपल बॉन्ड का फॉर्मेशन तो आपको समझ में आएगा, बड़ा इजी सा है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ ट्रिपल बॉन्ड आना चाहिए, ये ट्रिपल बॉन्ड का फॉर्मेशन यहाँ बाहर आपका ट्रिपल बॉन्ड शो करेगा, इधर भी आपका ट्रिपल बॉन्ड शो करेगा और यहाँ भी आपका ट्रिपल बॉन्ड शो करेगा। तो बेंजीन के साथ इसलिए यहाँ पे ट्राइमराइजेशन आपको देखने को मिलता है। एडवांस अगर क्वेश्चन आता है जेईई एडवांस का आईआईटी में, तो आपको ये देखने को मिल सकता है ये वाला केस, तो ध्यान रखना। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन नंबर टेन देखो जरा, इसमें क्या होगा, इसमें कुछ इस तरीके से डबल बॉन्ड यहाँ पे और ये रेडिकल दे रखा है, तो क्या कनेक्शन करना है आप ध्यान दो, कुछ भी नहीं उठाया, यहाँ का पाई निकालो वो इधर शिफ्ट कर दो और ये यहाँ से यहाँ शिफ्ट कर दो, ये निकालें पाई वो इधर, वो यहाँ से इधर, समझ में आ गया, बड़ा सिंपल सा है। तो क्या होगा, टर्मिनल पे पाई बॉन्ड हो जाएगा इधर और इधर, बस ये स्पीसीज बन जाएगी, सिंपल है। अगर मान लो ट्रिपल बॉन्ड ऐसा केस आ जाए तो भी आप कर सकते हो, इसमें टोटल कार्बन चार है, फोर कार्बन है तो फोर कार्बन तो कैसे बनेगा वो आपको बताता हूँ। देखो वन टू थ्री फोर, बीच में ट्रिपल बॉन्ड था, एक रेडिकल यहाँ था, एक रेडिकल यहाँ था, तो कैसे करना है आपको, इस रेडिकल को यहाँ शिफ्ट करो, इस पाई को यहाँ लगा दो, एक पाई को यहाँ कर दो, इसको यहाँ कर दो, तो हर जगह आपके डबल बॉन्ड आ जाएँगे। देखो carbon double bond, double bond, double bond, इस तरीके से, समझ में आ रहा है। तो देखो ये स्पीड आपकी जनरेट हो गई। अगर मान लो बच्चों ऐसा आ जाए आपका रेडिकल में, तो कुछ नहीं करना, टर्मिनल को जोड़ दो, टर्मिनल पोजीशन को जोड़ दो, एक टर्मिनल ये है एक ये, इसको आपस में जोड़ दो, तो फोर एटम की रिंग आपको देखने को मिलेगी। यहाँ देख लो फाइव का है तो फाइव एटम की रिंग बन जाएगी। बड़ा सिंपल सा आपका स्टेप, रेडिकल समझ में आ रहा है ना पूरा कंप्लीट। यहाँ पे देखो सिक्स एटम की रिंग बन जाएगी, टर्मिनल पोजीशन पे रेडिकल आपको दिखाई दे रहे हैं, उनको आपस में जोड़ दो तो आपका सिक्स का रिंग बनेगा। इसी तरीके से नेक्स्ट देखो हम बात करेंगे बच्चों, मान लो ऐसा केस आ गया तो ये भी अपन कर सकते हैं। सिक्स एटम का रिंग देखा है बेंजीन, तो एक बेंजीन और जनरेट होगा और वो आपस में क्या करेगा कि उस बेंजीन के पास भी यही सीन होगा। जैसे ये बेंजीन था, यहाँ पे आपका रेडिकल था और एक बेंजीन और आप जनरेट कर दो ऐसा ही, तो ये आपस में कनेक्ट हो जाएँगे इस तरीके से। तो देखो ऐसा आपको ये स्पीसीज देखने को मिलेगा, है ना। अब यहाँ पे देख लो, इसमें आपको मैं अभी बता चुका हूँ बच्चों, कुछ नहीं होगा कि जैसे आपका ये बेंजीन ऐसा दे रखा है अनसैचुरेटेड कंपाउंड, डबल बॉन्ड बीच में, एक रेडिकल यहाँ था, एक रेडिकल यहाँ था, तो ये वाला पाई यहाँ से इधर, ये रेडिकल इधर से इधर, ये वाला पाई यहाँ पे बाहर, ये इसे बाहर, तो बीच में सिंगल बॉन्ड, अगल बगल डबल बॉन्ड आपको देखने को मिलेगा, ये बन जाएगी। अब मान लो ऐसा आपका आ गया केस, तो इसमें आपस में जोड़ दो इसको, तो देखो ये बन जाएगा बाइसाइक्लो कंपाउंड।
ठीक है, और ये वाला सेक्शन है तो आपके साइड में डबल बॉन्ड और बीच वाला डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड बन जाएगा। तो ये भी केस क्लियर हो गया। अब बात करते हैं डिसप्रोपोर्शनेशन, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट सा केस है। तो डिसप्रोपोर्शनेशन जो बच्चों केस है, यहाँ भी FREE RADICALS का बड़ा इंपॉर्टेंट है। डिसप्रोपोर्शनेशन का मतलब जिसको बच्चों अपन पढ़ते हैं auto redox reaction. Auto redox का मतलब ये है कि वहाँ पे आपका ऑक्सीडेशन प्रोसेस भी होगा और आपका रिडक्शन प्रोसेस भी होगा, उसी सेम कंपाउंड से, उसी सेम एलिमेंट से, उसी से ऑक्सीडेशन, उसी से रिडक्शन। तो आपको वो दोनों देखने को मिलेंगे एक ही कंपाउंड से। अब वो कैसे होंगे आप ध्यान दो जरा। यहाँ पे आपको देखो एक रेडिकल ये दे रखा है C S three C S two dot, और दूसरा रेडिकल आपका ये दे रखा है, है ना। तो क्या किया है इसमें, बड़ा सिंपल सा है कि एक रेडिकल ने दूसरे रेडिकल के S P three hybridise carbon atom से हाइड्रोजन को बच्चों ने एब्स्ट्रैक्ट कर लिया, खींच लिया। तो जो, जो हाइड्रोजन को खींचेगा तो एडिशन ऑफ हाइड्रोजन बच्चों क्या होता है बोलो, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन ऑक्सीडेशन होता है, रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन भी तो ऑक्सीडेशन होता है। तो जो हाइड्रोजन देगा कार्बन तो वो पूरी स्पीसीज पे ऑक्सी बोलेंगे ऑक्सीडेशन प्रोसेस। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ऑक्सीडेशन प्रोसेस, और जो हाइड्रोजन को एक्सेप्ट करेगा तो यहाँ से क्या हुआ आपका रिडक्शन प्रोसेस। तो जिसने हाइड्रोजन को एक्सेप्ट किया वो बच्चों क्या बना लेगा, C S three single bond C S three, देखो ये बन गया, इससे ये बना होगा। और जो रेडिकल इलेक्ट्रॉन जो अपने हाइड्रोजन दे देगा तो वहाँ बनेगा C S two single bond C S two, एक डॉट यहाँ एक डॉट यहाँ, आपस में कनेक्ट हो जाएँगे तो देखो एल्कीन बनाएँगे। अरे बात सबको समझ में आ रही है, क्लियर? तो देखो एल्कीन कैसे बनाया उसने, जब जब एक स्पीसीज हाइड्रोजन को दे रहा है तो वहाँ पे रेडिकल जनरेट होगा ना। अरे बात समझ में आ रही है? तो वो रेडिकल आपस में जुड़ जाएँगे ना एक दूसरे, तो एल्कीन बन जाएगा, तो एक तरफ एल्केन बन जाएगा, ठीक है ना। C S three single bond C S three दूसरा, तो ये दोनों होते हैं माइनर। तो मेजर क्या बनेगा, तो मेजर बच्चों कुछ ऐसा बनता है कि ये रेडिकल इसके साथ जुड़ जाए तो देखो चार एटम का रिंग बनेगा। तो this is a major answer. ये मेजर होता है और ये आपका माइनर होता है। बिल्कुल क्लियर हो रहा है? मतलब आप उसको बड़ा सिंपल तरीके से समझ सकते हो कि ये जो प्रोसेस है वो किस तरीके से हो रहा है वो क्लियर है। डिस्प्रोपोर्शनेशन में बनते हैं तीन प्रोडक्ट, डायमराइजेशन में आपके एक सौ या दो बनते हैं। अब नेक्स्ट देखो, इसमें देखो आप समझ सकते हो, बड़ा सिंपल सा है, परफेक्ट एकदम। इसमें क्या होगा कि बच्चों यहाँ रेडिकल दे रखा है, एक रेडिकल यहाँ है, तो पहले आपस में कंबाइन कर दो सीधा, तो एक दो तीन चार पाँच छह सिक्स की रिंग देखो ये बन गई मेजर प्रोडक्ट। तो व्हाट इज अ माइनर, तो माइनर बना बड़ा आसान सा है, इसके पास रेडिकल है और इसमें यहाँ पे एस पी थ्री होगा कार्बन, तो ये बच्चों क्या करेगा, एक हाइड्रोजन यहाँ से यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, तो देखो ये क्या बनेगा प्रोपेन, तो प्रोपेन देखो ये रहा, एक ये बन गया। जिसने दिया हाइड्रोजन उसका ऑक्सीडेशन, तो ऑक्सीडेशन किसका होगा इसका, जो लेगा हाइड्रोजन उसका आपका रिडक्शन। बात समझ में आ गई।
अब जब ये दे देगा तो यहाँ पे रेडिकल जनरेट होगा, तो वो रेडिकल आपस में कनेक्ट कर जाएगा, तो बच्चों ये बन जाएगा आपका यहाँ से एल्कीन वाला सेक्शन भी। तो तीन बन गए आपके प्रोडक्ट। तो मेजर कौन है, माइनर कौन है, क्लियर हुआ। नेक्स्ट देखो इसको भी आप बना सकते हो, तो देखो ये आपका बना माइनर और ये बन गया आपके मेजर। आप देख के बना सकते हो, कुछ दिक्कत नहीं है, ठीक है। कैसे जुड़ रहे हैं वो आपको समझना जरूरी है। नेक्स्ट देखते हैं, जब देखो एक ये स्पीसीज दे रखी है, आप ध्यान से देखो ये कैसे होगा। तो एक स्पीसीज ये दे रखी थी, एक और ऐसी जनरेट कर लो, तो उसके पास भी रेडिकल होंगे, वो आपस में कनेक्ट हो जाएँगे। तो एक तो पॉसिबिलिटी ये है कि ऐसा बन जाए, दूसरी पॉसिबिलिटी बच्चों क्या होगी कि यही अपना बगल का हाइड्रोजन किसी को दे दे दूसरी स्पीसीज को, डबल बॉन्ड यहाँ पे आ जाएगा, तो ये फिर ये बन जाएगा। समझ में आ रहा है, बिल्कुल क्लियर है। और जब जो हाइड्रोजन लेगा तो वो ऐसा बनेगा इस तरीके से, ये भी पॉसिबिलिटी है। और दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है कि बच्चों यहाँ पे ना क्रॉस हो जाता है, कि इसके साइड में अगर यहाँ से गया होगा हाइड्रोजन तो यहाँ डॉट आएगा, और वो डॉट आपस में कंबाइन कर जाते हैं क्रॉस करके। तो क्रॉस करेंगे ना तो देखो ये, ये बीच में डबल बॉन्ड वाला सीन और ये इस तरीके से, ये डॉट डॉट बैक साइड का बॉन्ड है, तो आपका कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। तो एल्कीन भी बनती है, ये भी बन सकता है, मतलब इसी स्ट्रक्चर को आप ऐसे भी बना लो, वो भी आपका सही है और कुछ नहीं। वो डबल बॉन्ड है ना भाई, सेवन एटम करेंगे तो अनस्टेबल ही होते हैं, तो एट का आ रहा है one two three four five six seven eight, तो एट का तो अनस्टेबल होगा। तो इस तरीके से आप इस फॉर्म को बना सकते हो। रेडिकल के बारे में हम लोगों ने अभी डिस्कशन किया। नेक्स्ट बच्चों कल हम बात करने वाले हैं रीअरेंजमेंट के ऊपर, ठीक है, कि जो रेडिकल्स है उसका रीअरेंजमेंट हमारा किस तरीके से होता है। तो आज का सेशन अपन यहीं रखते हैं। Thank you.